देश का अंग्रेजी नाम India से बदलकर Bharat करने का निर्देश देने की मांग करने वाली एक याचिका को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध किया गया है। सुप्रीम कोर्ट इस मामले में दो जून को सुनवाई करेगी। यह याचिका Namaha नामक एक याचिकाकर्ता ने दाखिल की है। Namaha ने इस मामले पर क्या कुछ कहा है, आइए आपको सुनाते हैं।
ये याचिका जो मैंने दायर की है तो ये याचिका पहले भी दायर हुई थी। निरंजन भटवाल साहब ने ये दायर की थी, जिस पे शायद नोटिस भी हुआ था गवर्नमेंट को, और वो गवर्नमेंट ने उस पर क्या एफिडेविट दिया था उसकी जानकारी मुझे नहीं है। तो ये एक बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग सी है कि India that is Bharat shall be a union of states. तो आर्टिकल वन जो ये कहता है कि India that is Bharat shall be a union of states, तो that line में be is union of states और United States of India that is Bharat, make sense. तो इसी पर ये सवाल बना और जब डिस्कशन हुआ तो सारी चीज़ें निकालने के बाद तो हमने देखा कि इसको सुप्रीम कोर्ट में ही फाइल किया जाना चाहिए। अब सुप्रीम कोर्ट इसको गवर्नमेंट को निर्देशित करता है या इसको लॉ बाइंड करता है कि ये उनके अंडर आता है या नहीं आता, तो इस पे क्या सवाल और क्या जवाब आएगा ये दो तारीख के बाद ही पता लगेगा। देखिए, ये तो देश की जनता की ब्लेसिंग्स हैं, काफी लोगों की ब्लेसिंग्स आ रही हैं, काफी लोग इसको बेतुका भी बता रहे हैं कि इस चीज की क्या जरूरत थी, बट इस चीज की एक बहुत बड़ी जरूरत है मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि देश का नाम Bharat गणराज्य और रिपब्लिक ऑफ India हमारे पासपोर्ट पे लिखा हुआ है और जिस पे नेशनैलिटी भी है इंडियन, तो एक मिसअंडरस्टैंडिंग सी क्रिएट हो जाती है। जैसे पीछे मैंने एक आ, हमारे प्रेसिडेंट महोदय का, रामनाथ कोविंद जी का एक वो देखा लेटर हेड, तो उस पे नीचे लिखा हुआ था Bharat गणतंत्र, और बहुत जगह सुनने में भी आता है कि Bharat गणतांत्रिक Bharat, Bharat गणतंत्र। तो देखिए, हम तांत्रिक नहीं हैं, मांत्रिक हैं। <laughs> मंत्र की ताकत को तो हम समझते हैं, लेकिन तंत्र की ताकत से दूर रहना चाहते हैं। तो ये एक बड़ा कंफ्यूजिंग सा हो गया है। तो अब देखिए, इसीलिए इसको लगाया गया है कि।
कोरोना लॉकडाउन सबसे ज्यादा परेशानी का सबब प्रवासी मजदूरों के लिए बना हुआ है। अन्य राज्यों में फंसे मजदूर अपने घर पहुँचने के लिए।